Hi viewers, welcome back to my channel. Friends, ये देखिए आज हम सीखेंगे बहुत ही सुंदर सा और यूनिक सा knitting पैटर्न। इस design को आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, लेडीज़ cardigan में, लेडीज़ jacket में, gents half sweater, full sweater में, बच्चों के sweater में, कैप में, मफलर में अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए फ्रंट साइड से इस तरह से दिखता है और बैक साइड से ये इस तरह से दिखता है। तो इसको बनाने के लिए जो स्टिचेस चाहिए होंगे वो चार के मल्टीपल से होंगे, प्लस फोर फंदे एक्स्ट्रा होंगे। और ये जो design है ये टोटल बारह रॉ का design है। तो चलिए फैन बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पर सोलह फंदे लिए हैं, बारह फंदे चार के मल्टीपल से और दो फंदे एक्स्ट्रा लिए हैं साइड में design को इक्वल करने के लिए, दो फंदे स्टिच के और बेस देने के लिए दो रो उल्टे उल्टे फंदों के साथ निकाल ली है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। ये इसकी फर्स्ट रो है और फाउंडेशन रो है जो कि सिर्फ आपने एक ही बार बनानी है, दोबारा रिपीट नहीं करेंगे। तो चलिए बनाते हैं। ये इसकी फर्स्ट फाउंडेशन रो है। तो देखिए एस टी स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक दो, दो फंदे सीधे, एक दो। ये देखिए यहाँ पर हमने दो फंदे उल्टे बनाए, दो सीधे, फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, धागा आगे, दो फंदे उल्टे, एक दो, दो फंदे सीधे, एक दो, फिर से दो फंदे उल्टे, एक दो, दो फंदे सीधे, एक दो। लास्ट में तीन फंदे हैं, दो फंदे उल्टे, एक दो, स्टिच सीधा बुन लेंगे। फर्स्ट फाउंडेशन रॉ कंप्लीट हो गई है। Second foundation row wrong side, ये भी आपने एक ही बार बनानी है। इस रॉ में जो फंदे जैसे दिखाई देंगे वैसे ही बना लेंगे। दो फंदे सीधे, एक दो, दो फंदे उल्टे, एक दो, फिर से दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे। ये देखिए दो फंदे सीधे, एक दो, दो फंदे उल्टे, एक दो, दो फंदे सीधे, एक दो, दो फंदे उल्टे, एक दो। लास्ट में तीन फंदे हैं, दो फंदे सीधे, एक दो एस टी सीधा बुन लेंगे। सेकंड फाउंडेशन रॉ कंप्लीट हो गई है। अब देखिए फर्स्ट रॉ है और राइट साइड है, इस रॉ से हम हमारा मेन पैटर्न स्टार्ट करेंगे। तो देखिए first row right side, S T slip करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक दो, दो फंदे सीधे, एक दो। ये देखिए यहाँ पर हमने दो फंदे उल्टे बनाए, दो फंदे सीधे, चार फंदों का पैटर्न है। ये देखिए दो चार, फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक दो, दो फंदे सीधे, एक दो, दो फंदे उल्टे, एक दो, दो फंदे सीधे, एक दो। यहाँ तक हमने तीन पैटर्न कंप्लीट किए हैं। लास्ट में तीन फंदे हैं, दो फंदे उल्टे, एक दो, एस स्टिच सीधा बुन लेंगे। फर्स्ट रॉ कंप्लीट हो गई है, सेकंड रॉ है रॉन्ग साइड, जो फंदे जैसे दिखाई देंगे वैसे ही बना लेंगे। एस टी स्लिप करेंगे, दो फंदे सीधे, एक दो, दो फंदे उल्टे, एक दो, फिर से दो फंदे सीधे, एक दो, दो फंदे उल्टे, एक दो, दो फंदे सीधे, एक दो, दो फंदे उल्टे, एक दो, लास्ट में दो फंदे सीधे, एक दो, एस टी सीधा बना लेंगे। थर्ड रॉ है और राइट साइड है, एस टी स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक दो, धागा पीछे एक एक्स्ट्रा स्टिच बनाएंगे। तो ये देखिए दो फंदों के बाद फोर्थ होल में से एक्स्ट्रा स्टिच बनाएंगे। तो देखिए यहाँ से देखिए वन टू, ये देखिए वन टू थ्री फोर, यहाँ से ये दो फंदे सीधे छोड़कर फोर्थ होल में से एक्स्ट्रा स्टिच बनाएंगे। तो काउंट करते हैं, ये देखिए वन टू थ्री फोर, यहाँ से एक्स्ट्रा लूज स्टिच बनाएंगे इस तरह से। अब दो फंदे सीधे, एक दो, ये देखिए यहाँ पर हमने दो फंदे उल्टे बनाए, एक एक्स्ट्रा स्टिच, दो फंदे सीधे बनाए। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक दो, एक एक्स्ट्रा लूज स्टिच बनाएंगे दो फंदों के बाद फोर्थ होल में से वन टू थ्री फोर, यहाँ से एक्स्ट्रा लूज स्टिच बनाएंगे, दो फंदे सीधे, एक दो, फिर से धागा आगे दो फंदे उल्टे, एक दो, एक्स्ट्रा लूज स्टिच बनाएंगे फोर्थ होल में से, वन, टू, थ्री, फोर, दो फंदे सीधे, वन, टू। यहाँ पर हमने तीन पैटर्न कंप्लीट किए हैं। लास्ट में तीन फंदे हैं, दो फंदे उल्टे, एक, दो, एस स्टिच सीधा बना लेंगे। थर्ड रॉ कंप्लीट हो गई है, fourth row wrong side. S stitch slip करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, दो फंदे उल्टे, एक, दो, एक फंदा स्लिप करेंगे। ये देखिए यहाँ पर हमने दो फंदे सीधे बुने, दो उल्टे, एक स्लिप किया, फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, दो फंदे उल्टे, एक, दो, एक फंदा स्लिप करेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, दो फंदे उल्टे, एक, दो, एक फंदा स्लिप करेंगे। लास्ट में तीन फंदे हैं, दो फंदे सीधे, एक, दो, एस टी सीधा बना लेंगे। चौथी रो कंप्लीट हो गई है, पांचवी रो है और सीधी साइड है। एस टी स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, धागा पीछे करेंगे। अब एक्स्ट्रा फंदे को ट्विस्ट करेंगे, लेफ्ट नीडल पर लेकर जाएंगे और बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा सीधा। ये देखिए यहाँ पर हमने दो फंदे उल्टे बनाए, दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा बुना। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, धागा पीछे, एक फंदा ट्विस्ट करेंगे, लेफ्ट नीडल पर लेकर जाएंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा सीधा, फिर से धागा आगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, एक्स्ट्रा फंदा ट्विस्ट करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा सीधा। तो यहाँ तक हमने तीन पैटर्न कंप्लीट किए हैं। लास्ट में तीन फंदे हैं, दो फंदे उल्टे, एक, दो, एस टी सीधा बना लेंगे। पांचवी रो कंप्लीट हो गई है, छठी रो है रॉन्ग साइड। एस टी स्लिप करेंगे, जो फंदे जैसे दिखाई देंगे वैसे ही बनाएंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, दो फंदे उल्टे, एक, दो, दो फंदे सीधे, एक, दो, दो फंदे उल्टे, एक, दो, दो फंदे सीधे, एक, दो, दो फंदे उल्टे, एक, दो, दो फंदे सीधे, एक, दो, एस टी सीधा बना लेंगे। सातवीं रो है और सीधी साइड है। एस टी स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, दो फंदे सीधे, एक, दो। यहाँ पर हमने दो फंदे उल्टे बनाए, दो सीधे, फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, दो फंदे सीधे, एक, दो, दो फंदे उल्टे, एक, दो, दो फंदे सीधे, एक, दो। लास्ट में तीन फंदे हैं, दो फंदे उल्टे, एक, दो, एज स्टिच सीधा बना लेंगे। आठवीं रो है रॉन्ग साइड, जो फंदे जैसे दिखाई देंगे वैसे ही बना लेंगे। एज स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, दो फंदे उल्टे, एक, दो, फिर से दो फंदे सीधे, एक, दो, दो फंदे उल्टे, एक, दो, दो फंदे सीधे, एक, दो, दो फंदे उल्टे, एक, दो, लास्ट में दो फंदे सीधे, एक, दो, एस टी सीधा बना लेंगे। नौवीं रो है और सीधी साइड है। एस टी स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, दो फंदे सीधे, एक, दो। अब देखिए फोर्थ होल में से जहाँ से हमने दो फंदों का एक फंदा बनाया था वहाँ से हम एक एक्स्ट्रा लूज स्टिच बनाएंगे। तो ये देखिए दो फंदों के पहले ये देखिए ये वाला जो फंदे हैं यहाँ पर, यहाँ से जहाँ से हमने दो फंदों का एक फंदा बनाया था एक्स्ट्रा लूज स्टिच बनाएंगे यहाँ से। तो देखिए यहाँ पर हमने दो फंदे उल्टे बनाए, दो सीधे, एक एक्स्ट्रा लूज स्टिच बनाया। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, दो फंदे सीधे, एक, दो, एक्स्ट्रा लूज स्टिच बनाएंगे। तो देखिए ये फोर्थ होल में से एक्स्ट्रा लूज स्टिच बना लेंगे। एक बार और पैटर्न रिपीट करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, दो फंदे सीधे, एक, दो, एक्स्ट्रा लूज स्टिच बनाएंगे।
यहाँ तक हमने तीन पैटर्न कंप्लीट किए हैं। लास्ट में तीन फंदे हैं, दो फंदे उल्टे, एक, दो, एस टी सीधा बना लेंगे। नौवीं रो कंप्लीट हो गई है, दसवीं रो है रॉन्ग साइड, एस स्टिच स्लिप करेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, एक फंदा स्लिप करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो। यहाँ पर हमने दो फंदे सीधे बुने, एक स्लिप किया, दो उल्टे बुने, फिर से दो फंदे सीधे, एक, दो, एक फंदा स्लिप किया, दो फंदे उल्टे, एक, दो, फिर से दो फंदे सीधे, एक, दो, एक फंदा स्लिप किया, दो फंदे उल्टे, एक, दो, लास्ट में दो फंदे सीधे, एक, दो, ऐसे सीधा बना लेंगे। ग्यारहवीं रो है और सीधी साइड एस टी स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, एक फंदा सीधा, आगे के दो फंदे ट्विस्ट करेंगे, लेफ़्ट नीडल पर लेकर जाएंगे और बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। ये देखिए यहाँ पर हमने दो फंदे उल्टे बनाए, एक सीधा, दो फंदों का एक फंदा, फिर से दो फंदे उल्टे, एक, दो, एक फंदा सीधा, दो फंदे ट्विस्ट करेंगे, लेफ़्ट नीडल पर लेकर जाएंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, धागा आगे दो फंदे उल्टे, एक, दो, एक फंदा सीधा, दो फंदे ट्विस्ट करेंगे, लेफ़्ट नीडल पर लेकर जाएंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। यहाँ तक हमने तीन पैटर्न कंप्लीट किए हैं। लास्ट में दो फंदे उल्टे, एक, दो, एस टी सीधा बना लेंगे। रॉ इलेवन कंप्लीट हो गई है, रॉ ट्वेल्व रॉन्ग साइड, जो फंदे जैसे दिखाई देंगे वैसे ही बनेंगे। एस टी स्लिप करेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, दो फंदे उल्टे, एक, दो, फिर से दो फंदे सीधे, एक, दो, दो फंदे उल्टे, एक, दो, दो फंदे सीधे, एक, दो, दो फंदे उल्टे, एक, दो, लास्ट में दो फंदे सीधे, एक, दो, एस टी सीधा बना लेंगे। तो देखिए रॉ ट्वेल्व कंप्लीट हो गई हैं और हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फर्स्ट रॉ से स्टार्ट करेंगे और ऐसे ही बार बार इसकी वन टू ट्वेल्व और रिपीट करते जाएंगे और ये पैटर्न बनकर ये देखिए इस तरह से दिखने लगेगा। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। तो मिलते हैं ऐसे ही और नए नए वीडियो के साथ। Till then bye bye friend.